हेलो फ्रेंड, मैं रेखा दिल्ली से मेरा यूट्यूब चैनल Vatika's Garden में स्वागत करती हूँ आपका। ये फ्रेंड मैं टेरिस गार्डन पे गार्डनिंग करती हूँ, तो उसी के बारे में दिखा रही थी कि अपने जो टेरिस है उसके ऊपर कम वजन रहना चाहिए और उसको हम कैसे कम कर सकते हैं अपने गमलों का वजन, तो वही मैं आपके साथ शेयर कर रही थी। और मैं ये मेरा ये कंटेनर है, ये मेरे फूलों से भर रखा है, फूल पत्तियाँ हैं इसमें। और मैं अपना किचन वेस्ट का जो बचता है मैं सबको इसी में भरी जा रही भर दिया था। जब भी होता था तो मैं इसी में भर के जाती हूँ और वो बहुत ड्राई हो गया है। ये मेरे आज के ही गाजर के चुकल हैं ये, तो और बहुत अच्छा नीचे का ड्राई हो रखा है क्योंकि ऊपर बहुत तेज़ धूप आती है तो सूख चुका है वो। ये मैंने सारा इसमें बिछा दिया है। और हम बड़े से बड़े कंटेनर को कैसे भर सकते हैं अपने टेरिस पे, जिससे वजन कम रहे और गार्डनिंग करने में आसानी रहे। और हमें मिट्टी की भी थोड़ी वो दिक्कत होती है, कई बारी हमारे पास इतनी मिट्टी नहीं होती कि हम बड़े कंटेनर में ज़्यादा मिट्टी भर सकें, या ग्रो बैग हो या कोई कंटेनर है उसको हम कैसे भरें कम मिट्टी यूज़ करके। तो फ्रेंड मैं ऐसे ही भरती हूँ, मेरे तीन चार भरे हुए रखे हुए हैं, तो इसमें मैं कुछ लगाने की सोच रही थी, तो मैं वही दिखा रही हूँ कि मैंने इसको किस तरह से भरा है। ये ऊपर मैंने मेथी के बचा हुआ है वो है ये। और फ्रेंड जो ये कंटेनर है ये बहुत बड़ा है, ये कूलर का जो नीचे का हिस्सा होता है ये वही है। ये मेरे से, मैंने इसको खिसकाते टाइम में मेरे से गिर गया था कूलर, तो उसी का ये मैंने नीचे का निकाल लिया। ये मैंने पूरी तरह से इसमें भर दिया है। और फ्रेंड इसमें कोई मैंने कागज़ वगैरह नहीं डाल रखा, सिर्फ मेरे जो बचे हुए फूलों थे वो पत्तियाँ वगैरह है वही इस कंटेनर में है। ये मैंने सारे इसको बिछा दिया। और ये बहुत देखो इतना बड़ा है ये, और इसमें मैंने दो हॉल भी कर रखे हैं। ये मैंने पूरी तरह से इसमें डाल दिया। और कम मिट्टी को यूज करूँगी। देखो फ्रेंड इतनी मिट्टी है, ये एक दो किलो के करीब ही मिट्टी होगी। और इस मिट्टी में मेरे मिला हुआ है क्योंकि ये गमले की मिट्टी थी, इसमें सब कुछ है। और ये बहुत अच्छा पौधे ग्रो होंगे इसमें, क्योंकि जो मुझे इसमें कुछ डालने की भी ज़रूरत नहीं होगी, कुछ टाइम तक इसमें सब कुछ है, मिल जाएगा। और ये मेरी मिट्टी में भी है।
क्योंकि गमले की मिट्टी मैं अच्छी बनाती हूँ और मैं वही डाल रही हूँ इसमें। और इस तरह से हमारी मिट्टी भी कम यूज़ होगी और मिट्टी की भी हमें कोई परेशानी नहीं होगी। नहीं तो इसमें पत, इसमें कम से कम चालीस पचास किलो मिट्टी आ जाती, इतना बड़ा कंटेनर सा है ये। चालीस के किलो करीब तो आ ही जाते। और ये बहुत अच्छा खाद भी बन जाएगा जब कुछ टाइम हो जाएगा इसे। अभी मैंने सारी में अच्छे से बिछा दी। और इसमें हम कोई भी पौधे को ग्रो कर सकते हैं, किसी के बीज वगैरह उगा सकते हैं, कोई पौधा लगा सकते हैं। और हमारी छत का वजन भी कम रहेगा छत पे, क्योंकि हमें टेरेस पे गार्डनिंग करते हैं तो हमें मिट्टी चढ़ाने में भी बहुत परेशानी होती है। तो अपने किचन वेस्ट को ऐसे ही यूज कर लें और कुछ दिनों कुछ टाइम के बाद वो खाद बन जाएगा तो और गमले की भी काम आ जाएगा। और हमें जब कोई पौधा इसमें लगा देंगे तो हमें ज़्यादा खाद वगैरह देने की भी ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि नीचे से इसको बहुत अच्छा खाद मिल जाएगा जब ये डिकम्पोस्ट होगा। ये मैंने अच्छे से बिछा दिया पूरा। ये फ्रेंड इतनी मिट्टी भी बच गई इसमें से और बहुत अच्छी बिछाई है मैंने दबा दबा के। फ्रेंड और देखो कितना हल्का है ये, यूँ ही उठ जाएगा मुझसे जब मैं इसको उठा के कहीं रखूँगी। और मुझे उठाने में भी बहुत आसानी रहेगी, क्योंकि इतना बड़े कंटेनर को मैं कैसे उठाती मिट्टी का। और ये हल्का रहेगा तो मैं इसको उठा के भी इधर से उधर रख सकती हूँ। और अब इसमें कोई भी पौधा लगा दूँ तो बहुत अच्छा ग्रो होगा। जब मैं इसमें कुछ ग्रो करूँगी तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊँगी कि मैंने इसमें क्या ग्रो किया है। और ये मैंने इतनी मिट्टी बची है मेरी। फ्रेंड, मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। मेरे चैनल पर अगर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।